Hello guys, welcome to my channel. गर्मी के सीज़न में अगर कुछ ठंडा ठंडा खाने को मिल जाए तो मज़ा ही आ जाता है। तो चलिए आज बनाएंगे दही फुल्की रायता और दही फुल्की चाट। इसे खाने के बाद मज़ा ही आ जाना है। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ एक बाउल में लिया है एक कप बेसन। बेसन को हमने पहले से छान लिया है, नहीं तो उसमें गुठलियाँ बन जाएंगी। डालेंगे बारीक कटी हरी मिर्च, बारीक कटी प्याज। यहाँ पर मैंने एक छोटे साइज़ की प्याज को बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। बारीक कटा धनिया और यहाँ पर मैंने लहसुन की कलियों को बिल्कुल बारीक बारीक पीस लिया है। डालेंगे आधा चम्मच लहसुन का पेस्ट। डालेंगे नमक अपने स्वाद के अनुसार। यहाँ मैंने एक चम्मच नमक डाला है। और यहाँ पर डालेंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। इससे फुल्कियाँ बहुत ही सॉफ्ट और फुली फुली बनती हैं। डालेंगे एक चुटकी हल्दी। और अब यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका पेस्ट बना लेंगे। आप एकदम से ज़्यादा पानी ना डालें क्योंकि हमें इसका पतला पेस्ट नहीं बनाना है, हल्का गाढ़ा पेस्ट ही बनाना है। इसलिए इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएं और इसे अच्छे से मिक्स करते जाएं। इसका आपको बिल्कुल पतला पेस्ट नहीं बनाना है, इस तरह का पेस्ट बनाना है
जिससे इसकी फुल्कियाँ अच्छे से बने।
और अब यहाँ पर ली है दो कप दही। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। और अब दही को इस तरह से बिल्कुल अच्छे से फेंट लेंगे। ये देखिए, दही को हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब यहाँ डालेंगे पानी। पानी डालकर अच्छे से फेंट लेंगे। फिर से थोड़ा पानी डालेंगे और इसे फिर से अच्छे से फेंट लेंगे। यहाँ पर मैंने डेढ़ कप पानी का यूज़ किया है। इसको हमने इस तरह से बिल्कुल पतला ही रखना है, ज़्यादा गाढ़ा ना रखें क्योंकि फुल्कियाँ डालेंगे तो वो पानी को एब्जॉर्ब करती हैं। डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, नमक अपने स्वाद के अनुसार, आधा चम्मच काला नमक, भुना हुआ जीरा पाउडर एक चम्मच। इन सबको बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये देखिए, सभी चीज़ों को हमने बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसे फ्रिज में रख देंगे जिससे ये ठंडा रहे। और यहाँ पर ऑयल को अच्छे से गरम कर लिया है। पहले आपको हाई फ्लेम पर एक बार ऑयल को अच्छे से गरम कर लें। ये देखिए, जब हम इसमें फुलके डाल रहे हैं तो ये एकदम से ऊपर आ रही हैं। ऑयल इस तरह का गर्म होना चाहिए और चेक करने के लिए आप थोड़ा सा डालकर देख सकते हो। ये देखिए, इस तरह से हाथ से बनाते जाएंगे। ये देखिए, और फुल्कियाँ एकदम फुली फुली बन रही है, डालते ही ये ऊपर आ रही हैं। अगर आप इसे अच्छे से फेंटेंगे तो ये बिल्कुल बहुत ही अच्छी सॉफ्ट और फुली फुली बनेंगी। ये देखिए, सभी फुल्कियाँ हमने बना ली हैं। अब इन्हें हल्का ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे और अब यहाँ पर हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। इसे हाई फ्लेम पर फ्राई ना करें क्योंकि ये अंदर तक फिर अच्छे से नहीं पकेंगी। ये देखिए, फुल्कियों को हमने हल्का सा ब्राउन कर लिया है, ये अच्छे से पक गई है। अब इन्हें निकाल लेंगे। सभी फुल्कियों को हमने निकाल लिया है और अब फिर से इसी तरह इसमें फुल्कियाँ बना लेंगे। ध्यान रहे इसे अच्छे से फेंटें। जितना अच्छा आप इसे फेंट कर इसका डो तैयार करेंगे उतनी ही अच्छी फुल्कियाँ बनेंगी। और आपको ज़्यादा गाढ़ा पेस्ट नहीं बनाना है, इस तरह का बनाना है जिससे हाथ से अच्छी सी इसकी फुल्कियाँ बन जाए। अभी इन्हें भी फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पर दही को हमने फ्रिज में रख दिया था ठंडा होने के लिए। अब इसमें जो फुल्कियाँ हमने बना के रखी है वो इसमें डाल देंगे। गरम-गरम ही हम इसमें डाल देंगे। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर दें जिससे सभी फुल्कियाँ दही में अच्छे से मिल जाएं। और अब इसे एक घंटा फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख देंगे। एक घंटे के बाद ये देखिए, फुल्कियों ने दही को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है, ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गई हैं। और इसे पतला ही रखना है, ज़्यादा गाढ़ा ना रखें, नहीं तो ये फिर बाद में और भी गाढ़ा हो जाता है। अब इसमें से डोने में हम इसे अलग से निकाल लेंगे। और अब हम बनाएंगे इसकी चाट। ये देखिए, दही फुल्की को हमने डोने में भी निकाल लिया है। रायते में अब हम डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च, भुना हुआ जीरा पाउडर, बारीक बारीक कटी प्याज।
बारीक कटा हरा धनिया। ये देखिए दही फुल्की रायता बनकर तैयार है। और जो हमने चाट बनाई है उस पर डालेंगे इमली की खट्टी मीठी चटनी। यहाँ पर आप थोड़ा ज़्यादा मीठी चटनी का ही यूज़ करें, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे चाट मसाला। दही फुल्की चाट और रायता बनकर तैयार है। आप भी इस गर्मी के सीजन में ठंडा ठंडा दही फुल्की रायता और ठंडी ठंडी दही फुल्की चाट ज़रूर बनाएं, खाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बाय।